सो दोस्तों आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ में, एक और धमाकेदार वीडियो के साथ में। अगर हम टॉप फाइव बैंक्स की बात करें तो उन्हीं में से आपको एक Axis Bank भी देखने को मिल जाती है। Axis Bank के अंदर हम सेविंग्स अकाउंट कैसे open karenge और कैसे यहाँ पर हम इसकी video kyc को कंप्लीट करेंगे, इसका पूरा complete process हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। भाई Axis Bank के अंदर आपको पहली बात है कि physical debit card, virtual debit card और चेकबुक देखने को मिल जाता है। साथ ही अकाउंट open करने के बाद में मोबाइल बैंकिंग पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, मोबाइल बैंकिंग को यूज़ कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं और गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम जैसी आप एप्लीकेशंस को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको Axis Bank के अंदर एक बेस्ट सेविंग्स अकाउंट open करना है तो इस वीडियो को आपको कंटिन्यू देखना होगा। यहाँ पर Axis Bank के अंदर अकाउंट ओपनिंग का हम आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाले हैं। फिर चाहे आपको अकाउंट open करना हो, चाहे video kyc को कंप्लीट करना हो और वर्चुअल डेबिट कार्ड कैसे मिलेगा, क्योंकि अकाउंट open करने के बाद account number, IFSC code, branch code, ये सब कुछ आपको इंस्टेंट ही देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग करने के लिए भाई इस वीडियो को पूरा देखना होगा। साथ ही हो सके तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सो दोस्तों Axis Bank में अगर आप एक सेविंग अकाउंट open करना चाहते हैं तो अकाउंट open करने के लिए आप इस पेज पर आएंगे और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इस बैंक अकाउंट में आपको video kyc की फैसिलिटी मिल जाती है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके पास पैन कार्ड ज़रूरी है। अब अकाउंट open करने के लिए कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं इस कॉलम में पैन नंबर को टाइप करेंगे जिस पैन कार्ड से आप अपने अकाउंट को open करना चाहते हैं। इस कॉलम में आधार नंबर को टाइप करेंगे और जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर इस बॉक्स में टाइप करेंगे और यहाँ पर इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे। इसके बाद में प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। बैंक की तरफ से कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आपको देखने को मिल जाएंगी, तो इसे आप रीड कर सकते हैं और इसके बाद में I agree के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड करी जाएगी, तो वो ओटीपी इस कॉलम में टाइप करेंगे। इसके बाद में कंफर्म ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पर्सनल डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपके आधार कार्ड की जो भी इंफॉर्मेशन होगी, जैसे आपका नाम, photo, detail, address, date of birth, ये सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा। इस कॉलम में मेल आईडी को टाइप करेंगे और यहाँ पर मैरिटल स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अनमैरिड हैं या फिर आप मैरिड हैं, दोनों में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा तो क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं अगर आपका जो एसएससी कंप्लीट है या फिर एचएससी कंप्लीट है, ग्रेजुएट हैं, मास्टर्स हैं, प्रोफेशनल हैं, अदर्स हैं, सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर ऑक्यूपेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अगर आप सैलरीड हैं तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। इसी तरीके से self employed, house wife, student, retired और अदर्स, इनमें में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों देखेंगे यहाँ पर एनुअल इनकम का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पर एनुअल इनकम जो भी आपकी हो वो यहाँ पर टाइप कर देंगे और इसके बाद में सेव के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन हमारी फिल हो चुकी है। अब इसके बाद में फैमिली डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अपने पिताजी का फर्स्ट नेम टाइप करेंगे, लास्ट नेम टाइप करेंगे, अपनी माताजी का यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप करेंगे और लास्ट नेम टाइप करेंगे। अगर आप अपने बैंक अकाउंट में नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तब के लिए ऐड ए नॉमिनी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि नॉमिनी का नाम इस कॉलम में टाइप करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, नॉमिनी का रिलेशन सेलेक्ट करेंगे, जो भी जिनका बैंक अकाउंट open कर रहे हो उनसे क्या रिलेशन है, ठीक है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को टाइप करेंगे। अगर जिनका बैंक अकाउंट open करेंगे उनका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो एस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आप एड्रेस कोई दूसरा है तो नो के ऑप्शन पर क्लिक करके एड्रेस को फिल करेंगे और इसके बाद में डायरेक्ट सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि एड्रेस का ऑप्शन आ जाएगा तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपका परमानेंट एड्रेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस कोई दूसरा है तो यहाँ पर दोस्तों नो के ऑप्शन पर क्लिक करके एड्रेस को फिल करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि परमानेंट रेजिडेंस टाइप आपको मिल जाएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक ब्रांच भी आपको देखने को मिल जाएगी आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग। अगर बाद में ब्रांच नहीं आती है तो यहाँ पर क्लिक करके ब्रांच को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि ये एक आपको सेविंग अकाउंट मिलता है Axis Bank की तरफ से। यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि छः हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी होगी, लेकिन लास्ट में हम आपको ऐसा बताएंगे कि छः हज़ार रुपये के बजाय आपको मात्र पाँच सौ नब्बे रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी होगी। साथ ही यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये का बैलेंस एवरेज करके रखना होगा। ये चीज़ दोस्तों आपको देख लेना, ठीक है। इसके बाद में सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर तीनों स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अगर आप इंडिया के बाहर टैक्स पे तो नहीं करते हैं, अगर आप इंडिया के अंदर ही टैक्स पे करते हैं तो एस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में रिव्यू एंड प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अभी तक की जो आपने पूरी इन्फॉर्मेशन को फिल करा हुआ है सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। हमने यहाँ पर प्राइवेसी की वजह से इसे सब कुछ ब्लर कर दिया है। इसके बाद में प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको मिल जाएगा। देख सकते हैं कि video enable KYC process आप इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे और चेक एजेंट अवेलेबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपके पास video kyc करने के लिए original PAN card, four G internet और यहाँ पर प्लेस में नॉइज़ वगैरह नहीं होनी चाहिए। सब कुछ ठीक है तो प्रोसीड करेंगे। इस देन इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं जिनका आप अकाउंट open karenge नाम देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर से video kyc का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर कैमरा का और माइक्रोफोन का लोकेशन मांग रहा है, तो यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में क्लिक है to start video kyc के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपकी video kyc स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमें अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और यहाँ पर ब्रांच कोड मिल चुका है, आप देख सकते हैं। ठीक है, पेज को ऊपर को अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं नीचे हमें एक ऑप्शन मिलता है ऐड पाँच सौ नब्बे रुपये का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि छः हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करने के लिए बोला जाएगा। अगर यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आप डेबिट कार्ड का चार्ज पे कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों देख सकते हैं कि पाँच सौ नब्बे रुपये यहाँ पर डेबिट कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं या किसी भी नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे, ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जिस भी तरीके से आपको पेमेंट करना है, कार्ड के थ्रू पेमेंट करना है तो कार्ड नंबर टाइप करेंगे, मंथ ईयर टाइप करेंगे, सीवीवी नंबर डालेंगे, पे सिक्योरली के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और पेमेंट को ऐड करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि पेमेंट हमारा सक्सेसफुल हो चुका है, कंग्रेचुलेशंस का मैसेज मिल चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमें यहाँ पर वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल चुका है। अब यहाँ पर क्लिक करके इसका पिन को सेट कर सकते हैं और यहाँ से इसका सीवीवी नंबर भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये एक पूरा प्रोसेस था Axis Bank में एक सेविंग्स अकाउंट open करने का। अभी दोस्तों जो आपने पूरा प्रोसेस देख लिया, तो यहाँ पर हमने अकाउंट कैसे open करना है, कैसे आपको video kyc को कंप्लीट करना है, वर्चुअल डेबिट कार्ड कैसे मिलेगा और यहाँ पर आप इसकी मोबाइल बैंकिंग को भी यूज़ कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पर इसका हमने आपको पूरा complete step by step process आपको बता दिया है। सो अगर आपको इस वीडियो में जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सभी दोस्तों के पास वीडियो शेयर कर देना। अगर अभी आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप comment करके पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई जरूर देंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।